हलो स्टुडेंट इस अश्वानी प्रोईद और मैं लेकर आया हूँ आज बहुत इंपर्टेंट अपडेट काफी सारे स्टुडेंट की कोईरी थी बोल रहे थे सर आप बिल्कुल आये नहीं अपडेट लेके नहीं आये आप्ट आउट के लिए अपने गाइड ने गया मैं आपको एक चीज बताना चाहूँगा दोस्तों कई YouTubers हैं जो काफी confusion फैला रहे थे काफी कुछ बोल रहे थे आई से अपने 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 से उपर समझते में चीज आपको एक स्टार्टिंग में चीज बोलना चाहूँगा आप आप आई से एक स्टुडेंट एंट देम वर्क वो कर लें उन्हें पता है कोई भी ऐसे सिटुएशन नहीं होगी जिसमें स्टुडेंट को दिक्कत और आई से उसमें मज़े कर रहे हैं आई से इक स्टुडेंट की फिकर होती फॉस्ट अफ़ लेचीज पॉजिटिविटी की नोट पर आप समझ लें गलती होती है उपर नीचे होता है वह मैं यह नहीं बोलता हूँ कि मैं सीय बन गया हूँ तो आज मैं आई से का फेबर कर रह नहीं है क्योंकि सुप्रिम कोट में जो पिया फाइल हुई है उसमें नजरीह धेखने का हूँ सीधा सीधा समझ में आ चुका है इस समय क्या है उनका नजरिया यह है कि उन्होंने बोला है जो आप opt-out scheme लेके आये हैं वो opt-out scheme आप exam के last day तक भी रखें यह Supreme Court ने एक hint दे दियो उनको तुसका यह मतलब होता है जो opt-out scheme होगी वो last exam तक भी रहेगी और Supreme Court ने बहुत अच्छी चीज बोली हो इसमें आपको पड़के सुनाता हूँ Can you issue a notification staging that a student appear in a papers and opt-out of last? What will be opt-out of all or appeared in some and opt-out for remaining? मतलब किसी student ने एक paper दिया दूसरे तीसरे paper के बाद उसकी तपर ठीक होगी चुवता paper देने आ गया ऐसे circumstance दो दिये दो नहीं दे पाया तो क्या होगा किसी containment zone में आगे क्या करें Supreme Court ने चीज बताती हो कि alternate आपको center देना होगा अब किसी बच्चे को corona होगे दो paper के बाद तो क्या करेगा जहां तक मेरा opinion है switch में यहां student को बहुत बड़ा benefit मिलने जा रहा है ऐसे मिलने जा रहा है अगर किसी student को corona हुआ दो paper के बाद या एक paper के बाद या दो paper दे पाय जितना भी हुआ तो ICI मेरे according क्या करेगा उस बच्चे ने जो दो paper दे चुका है उसको consider कर लेगा और अगली attempt में सर्फ आपको दो paper देने रहेंगे या ICI क्या करेगा क्या scheme लेकर आ सकता मेरे opinion में जतना मैंने analysis किया आपने जो दो paper दे दिया अगस्त में और आपको corona हो गया तो आप या तो दो paper दे दो remaining आपकी मर्ची optional या आपको full attempt देना November यह ICI बहुत flexibility में आगे होगी सुप्रीम कोट ने चीज़ बोली है साफ साफ सब्दों में कि आपको flexible रहना है या flexible का मतलब या आगया कि पूरा students के favor में चीज़े होनी चाहिए paper conduct कराईए इस सुप्रीम कोट ने ही बोला कि हम favor में MHA की guideline है, Ministry of Home Affairs की जो भी guideline है आप उनको follow कर लें और आपको paper conduct कराना आप paper conduct कराईए पर students का कहीं से कहीं disadvantage नहीं होना चाहिए उनको unfavorable नहीं रहना चाहिए students के लिए कुछ भी तो यह कर सकते हैं कि आप paper देजिए और दूसरी बात जो opt-out कर चुके हैं उनको भी मेरे opinion में ICI बोलने वाला जो opt-out करते हैं वो कर चुके हैं मतलब मेरा कहने का यह जो already opt-out कर चुके हैं ICI मेरे according मेरे opinion में जो इतना मैंने analysis किया यह मेरे personal opinion है ICI बोलेगा जो opt-out कर चुके हैं अब वो भी paper दे सकते हैं उनकी discretionary पर छोड़ दिया जाएगा बच्चों क्या अब कई students बोलेंगे, कई intellectual बोलेंगे Sir, ICI को arrangement करने पड़ेगे अभी till now around 57,000 students ने opt-out किया है सिर्फ और लगबग 2,16,000 students को paper देने पड़ेंगे after considering opt-out students जब ICI इतनी बड़ी arrangement कर सकता है तो 57,000 अगर आने लगे और exam लेंगे तो ICI के लिए सबसे खुशी की बात है कि student paper देना चाहता है ICI paper लेने की दम रखता है तो student देने की दम रखता है यह चीज़ ICI रखता है मैं परवी शर्ष के साथ बिलकुल समर्धन करता हूं उन्होंने बहुत सही गाइड के थे students को कि ICI अगर दम रखता paper देने की sorry अगर ICI paper लेने की दम रखता है तो students paper देने की दम रखता है क्यों डर रहे हैं सीधी सी बात हमें पता आप खुद analysis करके बताए मुझे अगर YouTube नहीं होता शायद मैं भी आपसे connect नहीं होता और जो कुछ लोग बहुत ग्यानी बने हुए हैं discussions करते हैं students के साथ panel discussion and all bla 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 भाई साब ICI को हमने fees दिये ICI के बड़े intellectual लोग हैं उनको काम करने दो उनकी काम में दखल अंदाज ही हम क्यों करें हम अपना पड़ाई करें अगर कोई गलत हो रहा है तो लोग है ना जिससे सुप्रेम कोड ना P.I.L. फाइल हुई ना तो आपके ऐसा नहीं होता कुछ चीज जिससे गलत थी तो उन्होंने रेज हो गई वो चीज अपने आप अपना काम करिए आपके सीनियर्स वहां बैठे हुए है हम लोग भी चीज देखते हैं और कभी यह नहीं चाहूंगा कि ऐसा नहीं होता कि मैं सीय बन चुका हूं तो मैं यह इंस्टूट के फेवर की बात करूं मैं कभी यह चीज नहीं करूंगा और कोई सीज गलट हो रही तो मैं चाहिते इंस्टूट के साथ हमेशां कि बद्धा उठाता नौ아ren stop और काफी बार उठाए हैं जो इंस्टूट की लोग देख रहें हाूंगो वगी जानते हैं कि में में ऋचिशन सही बोलता हूं झ traced मैंत को गलत बोलता हूं मैं चाहता, मैं भी व्यूज लेने के लिए इतने दिन में दस बना देता, लक्षर, ओप्ट आओ, डिस्केशन, बहुत सारे स्टुट्ट्स की कोईरी आई है, मेल्स आया है, मैंसे जाया है, वाट्ट्स आया है, नहीं किया स्टीट्टों मैंने रिस्पॉंड, क्योंकि डियर छाहता कि स्टुप्री म कोड ने यह तक बोला कि हम एकमडेट करेंगे, इस्टुट्स को एक हिंट दी है, दो जुलाई को जो फाइनल रिव्यू आएगा, उसमें देखेएगा, जो फाइनल डिसिजन 2 जुलाई को आएगा, तो फाइनल डिस्टु आइगा उसमें उसको हर तरीकी से options पर छोड़ दे जाएगा क्योंकि ये pandemic है यहां दिक्कत है यहां ICI रिजिट नहीं रह सकता कि दो पेपर होके दो के बाद उसे covid होके तो नहीं भाई साब आप फिर से चार दो ऐसा ICI को नहीं करने देगा सुप्रिम कोड एक्जाम करने देगा अगर इंस्टीट के पास सारी चीज कर सकते हैं तो हम क्यों नहीं कर सकते हैं हम बाहर जाते हैं हम भी तो सबजी दूद पानी लेने निकलते ही हैं तो एक्जाम में थोड़ा और थोड़ा प्रकॉशन ले लेंगे हैं क्योंकि एक बैंक चुड़ के एक सब आईसे करेगा मैंने अराउंड आईसे के वाद साढ़े 500 सेंटर से जितना मेरी बात हुए सीनर से 800-800 सेंटर आईसे कर रहा है और हो जाएगा और आप इस तैयारी से करिए सपोज वस से वस सेनेरियो हो गय हम पढ़ते जाएंगे हैं आपके सेनियर्स हैं अच्छे चीज को मैटे टेक अप कर रहे हैं ऐसा नहीं होता कि किसी की साथ इंजस्टेस हो जाए आपके साथ हम सब खड़ें अगर कुछ गलत होगा मैं भी आपके साथ खड़ा हूँ आप बस अपना पढ़ाई पर फोकस कर कर पाएंगे क्योंकि एक पढ़ाई के साथ हमें गुड मैनेजर भी रहना चाहिए ठीक है दोस्तों इस नोट पर मैं यहीं रोकता हूँ कोई भी आपको क्वेरी हो प्लीस कमेंट सेक्ष्यों ने पूछेगा थैंक्यू दोस्तों जहनु